नमस्कार, Current Affairs MCQ प्रोग्राम में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं अभ्यास प्रश्न से। हमारा प्रश्न था, वैश्विक सौर स्टॉक टेक रिपोर्ट किस संगठन या निकाय से संबंधित है? ए संयुक्त राष्ट्र, बी अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन, सी अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी या फिर डी विश्व बैंक। इसका सही उत्तर है विकल्प बी अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी आईएसए अगले माह पहली बार वैश्विक सौर स्टॉक टेक रिपोर्ट संकलित और जारी करेगा। इसमें देशों द्वारा सौर क्षेत्र में की गई प्रगति का आकलन किया जाएगा। यह रिपोर्ट इस साल के अंत में दुबई में होने वाले संयुक्त राष्ट्र कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज के पहले ग्लोबल स्टॉक टेक से प्रेरित है। आपको बता दें कि अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन 121 से अधिक देशों का एक गठबंधन है। यह एक अंतर सरकारी संगठन है जिसका मुख्यालय भारत के गुरुग्राम में स्थित है। इसकी पहल नवंबर 2015 में पेरिस में भारत अफ्रीका शिखर सम्मेलन और 2015 संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन से पहले सदस्य देशों की बैठक में भारत के प्रधानमंत्री द्वारा शुरू की गई थी। इसके अधिकांश देश वह हैं जो पूरी तरह या आंशिक रूप से कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच स्थित हैं। इसका प्राथमिक उद्देश्य जीवाश्म ईंधन पर निर्भरता को कम करने के लिए सौर ऊर्जा के कुशल दोहन के लिए काम करना है। इसलिए विकल्प बी सही है। चलिए शुरुआत करते हैं अब आज के सेशन की और पहला प्रश्न है, Floating Rate Savings Bond के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, ये बॉन्ड सरकार द्वारा जारी किए गए ब्याज युक्त गैर व्यापार योग्य बॉन्ड है। दो, अनिवासी भारतीय यानी एनआरआई भी इन बॉन्डों में निवेश करने के पात्र हैं। उपयुक्त में से कौन सा है कौन से कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। इसका सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने रिटेल डायरेक्टर पोर्टल के माध्यम से पेश किए जाने वाले उत्पादों की श्रृंखला का विस्तार किया है। आरबीआई के इस कदम से खुदरा निवेशकों को Floating Rate Savings Bond यानी कर योग्य की सदस्यता लेने की अनुमति मिली है। आपको बता दें कि Floating Rate Savings Bond Bharat सरकार द्वारा जारी ब्याज युक्त गैर व्यापार योग्य बॉन्ड है जो जारी होने की तारीख से सात साल की समाप्ति पर चुकाने योग्य होते हैं। इसलिए कथन एक सही है। इसे भारत सरकार द्वारा जुलाई 2020 में शुरू किया गया था। अनिवासी भारतीय एनआरआईज इन बॉन्डों में निवेश करने के पात्र नहीं हैं, इसलिए कथन दो सही नहीं है। यह बॉन्ड न्यूनतम एक हज़ार रुपये और उसके गुणकों में जारी किए जाते हैं। इस प्रकार विकल्प ए सही है।
अगला प्रश्न, Neurocysticercosis के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह केंद्रीय तंत्रिका तंत्र का एक परजीवी संक्रमण है। दो, यह मछली के टेपवार्म के कारण होता है। उपयुक्त में से कौन सा है कौन से कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। इसका सही उत्तर है विकल्प ए, केवल एक। हाल ही में स्वास्थ्य विशेषज्ञों ने न्यूरोसिस्टिसर्कोसिस पर जानकारी साझा की है। आपको बता दें कि Neurocysticercosis केंद्रीय तंत्रिका तंत्र का एक परजीवी संक्रमण है, इसलिए कथन एक सही है। यह पोर्क टेपवार्म टेनिया सोलियम के कारण होता है, इसलिए कथन दो सही नहीं है। यदि इसका इलाज नहीं किया जाता है तो यह सिस्टीसर्कोसिस नामक एक अधिक गंभीर स्थिति का कारण बन सकता है, क्योंकि टेनिया सोलियम लार्वा शरीर के ऊतकों पर आक्रमण करता है। यह अधपका भोजन, विशेष रूप से सुअर का मांस खाने से मनुष्यों में फैलता है। इस प्रकार विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न, हाल ही में समाचारों में देखा गया कि Vikram-1 Rocket किसके द्वारा विकसित किया गया है? ए रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन, B Skyroot Aerospace, C राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन, डी बीएई सिस्टम्स। इसका सही उत्तर है विकल्प बी। हाल ही में एक भारतीय फर्म स्काई रूट एयरोस्पेस ने अपने स्वदेश निर्मित Vikram-1 Rocket का अनावरण किया। विक्रम एक एक बहुस्तरीय प्रक्षेपण यान है जो लगभग 300 किलोग्राम पेलोड को पृथ्वी की निचली कक्षा में स्थापित करने की क्षमता रखता है। यह एक all carbon fibre body rocket है जो कई उपग्रहों को कक्षा में स्थापित कर सकता है। इसका नाम भारत के अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक विक्रम साराभाई के नाम पर रखा गया है। इसे हैदराबाद स्थित एक अंतरिक्ष स्टार्टअप स्काई रूट एयरोस्पेस द्वारा बनाया गया है, इसलिए विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न, Pragati Platform के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे प्रधानमंत्री कार्यालय द्वारा राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र की मदद से डिजाइन किया गया है। दो, इसे 2017 में लॉन्च किया गया था। उपयुक्त में से कौन सा कथन या कौन से कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। इसका सही उत्तर है विकल्प ए। हाल ही में प्रधानमंत्री ने Pragati Platform के तैंतालीसवें संस्करण की बैठक की अध्यक्षता की। यह एक बहुउद्देशीय और मल्टी मॉडल प्लेटफॉर्म है। इसका पूरा नाम proactive governance and timely implementation है। इसका उद्देश्य आम आदमी की शिकायतों को संबोधित करना और भारत सरकार के महत्वपूर्ण कार्यक्रमों एवं परियोजनाओं के साथ-साथ राज्य सरकारों द्वारा चिन्हित परियोजनाओं की निगरानी एवं समीक्षा करना है। इसे राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र एनआईसी की मदद से प्रधानमंत्री कार्यालय द्वारा इन हाउस डिजाइन किया गया है, इसलिए कथन एक सही है।
यह प्लेटफॉर्म 25 मार्च 2015 को लॉन्च किया गया था, इसलिए कथन दो सही नहीं है। यह प्रमुख हितधारकों के बीच वास्तविक समय में उपस्थिति और आदान प्रदान के साथ ई पारदर्शिता और ई जवाबदेही लाने के लिए एक मजबूत प्रणाली है। इस प्रकार विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न, martial art form Vajramushti Kalaga के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इस मार्शल आर्ट फॉर्म का विजेता वह होता है जो सबसे पहले प्रतिद्वंदी के सिर से खून निकालता है। दो, यह पूरे तमिलनाडु में लोकप्रिय है। उपरोक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। इसका सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। हाल ही में मैसूरू दशहरा उत्सव के सदियों पुराने Vajramushti Kalaga का अनावरण किया गया। आपको बता दें कि Vajramushti Kalaga एक अद्वितीय मार्शल आर्ट रूप है, जिसमें हाथापाई, कुश्ती और प्रहार जैसी हाथ से लड़ने की विभिन्न तकनीकें शामिल हैं। इसमें जो सबसे पहले प्रतिद्वंदी के सिर से खून निकालता है उसे विजेता घोषित किया जाता है, इसलिए कथन एक सही है। कुश्ती का यह रूप विजयनगर शासकों के काल में लोकप्रिय था, जिन्होंने चौदहवीं और सत्रहवीं शताब्दी के बीच शासन किया था। यह वर्तमान में दशहरा उत्सव के दौरान कर्नाटक के मैसूरू पैलेस में प्रचलित है, इसलिए कथन दो सही नहीं है। इस प्रकार विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न, हाल ही में किस बाघ अभ्यारण्य में Alculus Fontinalis नामक मेंढक की एक नई प्रजाति की खोज की गई? A Namdapha tiger reserve, B Melghat tiger reserve, C Bandipur tiger reserve या फिर डी सिमलीपाल टाइगर रिजर्व। इसका सही उत्तर है विकल्प ए। हाल ही में शोधकर्ताओं ने पूर्वोत्तर भारतीय राज्य अरुणाचल प्रदेश में Alculus Fontinalis नामक मेंढक की एक नई प्रजाति की खोज की है। इसकी खोज अरुणाचल प्रदेश के नामदफा टाइगर रिजर्व में की गई है। ऐसा प्रतीत हुआ कि यह मेंढक झाड़ीदार मेंढक और पानी वाले मेंढक का मिश्रण है। इसे औपचारिक रूप से Alculus Fontinalis नाम दिया गया है, जिसका अर्थ है वसंत या फव्वारा। इसका नाम उन छोटी नदियों या झरनों को संदर्भित करता है जहां मेंढक पाए जाते हैं। एक हजार नौ सौ पचासी दशमलव दो चार पाँच वर्ग किलोमीटर के कोर क्षेत्र और 245 वर्ग किलोमीटर के बफर क्षेत्र के साथ नामदफा टाइगर रिजर्व को वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में देश की पंद्रहवीं बाघ परियोजना के रूप में घोषित किया गया था। नामदफा वास्तव में एक नदी का नाम है जो दफा बम यानी दफा पहाड़ी का नाम है और बम का अर्थ है पहाड़ी की चोटी और नुआ देहिंग नदी से मिलती है। यह नदी इस रिजर्व के उत्तर दक्षिण दिशा में बहती है, इसलिए विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न, समुद्री खीरे के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
एक, यह केवल गहरे समुद्र के वातावरण में पाए जाते हैं। दो, यह समुद्र तल पर रहते हैं। उपयुक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। इसका सही उत्तर है विकल्प बी, केवल दो। हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल और सीमा शुल्क विभाग के अधिकारियों ने समुद्री खीरे के साथ चार लोगों को गिरफ्तार किया। समुद्री खीरा प्रजाति इचिनोडर्मस नामक एक बड़े पशु समूह का हिस्सा है और अकशेरुकी है। यह उथले से लेकर गहरे समुद्र के वातावरण तक दुनिया भर के सभी समुद्री वातावरणों में पाए जाते हैं, इसलिए कथन एक सही नहीं है। यह बेंटिक है, अर्थात ये समुद्र तल पर रहते हैं, इसलिए कथन दो सही है। यह अकार्बिक नाइट्रोजन और फास्फोरस का उत्सर्जन करते हैं, जिससे बेंटिक बायोटा की उत्पादकता बढ़ती है। इनकी उपस्थिति समुद्री आवासों के संतुलन को बनाए रखने के लिए महत्वपूर्ण है। इस प्रकार विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न, हाल ही में चर्चित भारतीय शाही की आईयूसीएन स्थिति क्या है? A vulnerable, B near threatened, C endangered, D least concern. इसका सही उत्तर है विकल्प डी। हाल ही में तमिलनाडु में स्थित तिरुपुर वन प्रभाग में भारतीय शाही के साथ लड़ाई में लगी चोटों के कारण एक नर बाघ मृत पाया गया। आपको बता दें कि भारतीय शाही दक्षिणी एशिया और मध्य पूर्व का मूल निवासी एवं एक बड़ा कृतंक है। यह पुरानी दुनिया के शाही परिवार हिस्ट्रीसिडे से संबंधित है। यह पूरे दक्षिण पूर्व और मध्य एशिया और मध्य पूर्व के कुछ हिस्सों में पाए जाते हैं, जिसमें भारत, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका, पाकिस्तान, इजराइल और सऊदी अरब जैसे देश शामिल हैं। इसकी आईयूसीएन स्थिति लीस्ट कंसर्न है, इसलिए विकल्प डी सही है। अगला प्रश्न, गिर गाय के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इनके शरीर का रंग लाल से लेकर धब्बेदार सफेद होता है। दो, इसके दूध का औसत उत्पादन 6 से 10 लीटर प्रतिदिन है। उपयुक्त में से कौन सा है कौन से कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। इसका सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। हाल ही में छपे एक लेख में ऐसी चिंताएं जाहिर की गईं कि राष्ट्रीय गोकुल मिशन ने सभी स्वदेशी नस्लों की गुणवत्ता में सुधार करने के बजाय केवल एक स्वदेशी किस्म गिर गाय को बढ़ावा दिया है। आपको बता दें कि गिर गाय भारत में जन्मी एक प्रसिद्ध डेयरी पशु नस्ल है। इनका मूल क्षेत्र गिर पहाड़ियां हैं और काठियावाड़ के जंगल हैं, जिसमें गुजरात के अमरेली, भावनगर, जूनागढ़ और राजकोट जिले शामिल हैं। इनके शरीर का रंग लाल से लेकर धब्बेदार सफेद होता है। हालांकि बड़े लाल धब्बों के साथ उनके शरीर का रंग शुद्ध लाल और पीले लाल से लेकर सफेद तक भिन्न हो सकता है, इसलिए कथन एक सही है। इसके दूध का औसत उत्पादन 6 से 10 लीटर प्रतिदिन है, इसलिए कथन दो सही है। इस प्रकार विकल्प सी सही है।
चलिए अब नोट कीजिए आज का अभ्यास प्रश्न। Automated permanent academic account registry यानी APAAR के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह केंद्र सरकार की one nation one student ID पहल का हिस्सा है। दो, इसका उद्देश्य शैक्षणिक संस्थानों के लिए एकल विश्वसनीय संदर्भ प्रदान करके धोखाधड़ी और डुप्लीकेट शैक्षणिक प्रमाण पत्रों को कम करना है। उपरोक्त में से कौन सा है, कौन से कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। दोस्तों, इसका सही उत्तर कमेंट्स बॉक्स में देना ना भूलें। मिलते हैं नए प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।